हेलो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में आपको यह बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने वीवो T1 X Android में आप अपने मुवाइल फोन की स्पीकर की प्रोल्म को आप कैसे सॉल्फ कर सकते हैं दोस्तों कई वार ऐसा होता है कि हमारा मुवाइल फोन का जो स्पीकर होता है उसमे यहां पर आपको जो है ना अच्छे से साफ कर लेना है ठीक है तो यहां पर दोस्तों और आई है जो उपर की साइड में आपका यहां से भी आवाज आती है आपकी तो यहां से आपको जो है इसे भी अच्छे से साफ कर लेना है दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि आपको ताकत से ज्यादा ताकत नहीं लगानी साफ करने के लिए आपको हलकी आतों साफ करना है इसे अच्छे से क्लीन कर लेना है सभी जगे को ठीक है उपर और निची वाने को भी तो यहां पर दोस्तों आपकी जो यह स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम है यह सौल हो जाएगी क्य आपको अपने मुवाइल फोन को एक बर रिस्टार्ट करना है ठीक है रिस्टार्ट कैसे करेंगे देखें मुवाइल फोन के साइड में यह जो पावर बटन होता है पावर बटन को आपको उंगली से दबा के रखना है तो आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज आएगा ठीक है इस तरीकी का इसमें देखिए आपको restart का यह option मिल जाता है restart पर आपको tap करने इससे क्या होगा कि आपका mobile phone जो automatic switch off हो जाएगा फिर इसके बाद automatic switch on हो जाएगा restart करने से क्या होता है दोस्तों कि आपके mobile phone के android system मेरो कोई कमी आ जाती है तो वो कमी restart करने से दूर हो जाती है जैसे कि क्या हमारा mobile phone hang करता है call की दिक्कात आती है speaker की दिक्कात आती है speaker ठीक से काम ने करता ऐसा ही काफी सारी समस्या है जो है वो mobile phone को restart आता है लेकिन आम उसे जो है अपडेट नहीं करते हैं जिसकी वज़य से भी हमारे स्पीकर में या फिर कुछ और जो एंडुड शिस्टम में कम यह आ जाती है तो आपका जो है जो है सिस्टम अपडेट है या नहीं है यहाँ कैसे चेक करेंगे सबसे पहले तो आपको करने क् सेटिंग पेज जो है नीचे आना है यह पर आपको ए औप्सें करने के अपडेट करने है तो आपको फोन का सिस्टम अपडेट आप देट करने से भी आपकी स्पीकर में से जो साउंड के अबाद नहीं आ रही है वह आपकी सॉल्व हो जाएगी ठीक है यह पर आपको करने क्या है कि आपके मुवैल फोन में यहापर यह जो सैटिंग का पेज ओपन करिए सैटिंग के पेज में आपको सबसे उपर यह सर्च आइकन का ऑप्शन मिलता है ठीक है इसे आपको आपको अगला प्रोसेस यहां पर क्या इसके बाद कि यहां पर आपको अपने मुवाइल फोन को एक बार रिसेट करने है रिसेट कैसे करेंगे ना तो सैटिंग पेज मापको सबसे नीचे या ओप्शन मिलेगा सिस्टम का सिस्टम पर सेलेट करना है अब इसके अंतर आपको आपको नीचे की साइड और आपकी माइक्रोफोन की प्रॉल्म जो है वो खतम हो जाएगी ठीका ना इसपीकर की जो प् एसपे टैब करने से पहले ना आपके मुवाइल फोन में जितना भी डेटा है जैसे की photo, video, document जो कुछ भी है वो आपको दूसरे मुवाइल फोन में transfer कर लेना है पहले तो ठीक है इस पर tap करने से पहले नहीं तो आपका सारा सारा डिलेट हो जाएगा जिसके बाद आप उसे ब पाइश्ट आप फोलो करने जिसके कारण आपकी स्पीकर में जो साउंड की आवाज नहीं आ रही है या फिर थोड़ी-थोड़ी आ रही है वो आपकी प्रॉड्म जो सॉल्ड हो जाएगी ठीक है अगर दोस्तों यह सारे प्रोसेस करने के बात भी अगर आपकी स्पीकर की प् अप्शन बसता है मुवाइल फोन के सर्वी सेंटर पर जाना ठीक है अधरवाइस जो मैंने आपको जितने प्रोसेस बताएं हैं उन सभी प्रोसेस को आप यूज करेंगे तो आपका स्वाल्व हो जाएगा ठीक है सर्वी सेंटर तब ही जाना पड़ता है क्योंकि हमारे कोई दिक्कत आ सकती है ठीक ना मुवाइल फोन के जिसके वज़े से स्पीकर की साउंड की प्रोब्लम आ जाती है